नमस्कार दोस्तों, आज काफ़ी अरसे बाद मुलाकात हो रही है आप लोग से। दोस्तों, आज ये MedievalHistory का ये चौथा लेक्चर है। दोस्तों, इसके पहले के तीन लेक्चर ट्राइपाइट स्ट्रगल पे बने थे, जिस पे हमने पाला डायनेस्टी, राष्ट्रकूटा डायनेस्टी और गुर्जर प्रतिहार के बारे में देखा था। अब दोस्तों हम चोला एम्पायर के बारे में देखेंगे। बेसिकली दोस्तों ये लेक्चर जो है वो ऑप्शनल बेस्ड होगा, जीएस से लेवल थोड़ा सा इसका ऊपर रहेगा। तो मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूँ ताकि जीएस वाले बच्चे ये ना सोचें कि क्या पढ़ा दिया, मेरे सर के ऊपर से जा रहा है, ये जा रहा। तो जो ऑप्शनल वाले बच्चे हैं वो भी हमारे ये वीडियो देख सकते हैं, उनको काफ़ी मदद मिलेगी इससे। ये बेसिकली मैं खुद के मेरे बनाए हुए नोट्स हैं और जिनसे मैंने पढ़ा है, कुछ उनकी मदद से ये बनाए हुए नोट्स हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरा प्रेजेंटेशन पसंद आएगा और मेरी कई बातें समझ में आएंगी, जिससे आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी बूस्टअप होगी। तो दोस्तों हम चोला एम्पायर के बारे में देख रहे हैं। चोला एम्पायर के बारे में बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि ये स्टार्टिंग में पल्लवा डायनेस्टी जो थी उसके फ्यूडेटरी हुआ करते थे। उसके बाद ये अपने ही जो है फ्यूडेटरी लॉर्ड को, फ्यूडेटर सावंत जिसके हुआ करते थे, उनको ये उखाड़ के फेंकते हैं, फिर बाद में जो है ये अस्तित्व में आ जाते हैं। दोस्तों अगर चोला डायनेस्टी के बारे में आप देखेंगे तो संगम एज में भी इनका काफ़ी आपको वर्णन मिलता है। संगम एज में एक ही जो पुहार यहाँ पे लिखा हुआ है ना, कावेरी पट्टनम, ये देखिए कावेरी पट्टनम ये जो लिखा हुआ है संगम एज में, इसके बारे में भी आपको काफ़ी इनके बारे में जो है लिखा हुआ मिलेगा। और इसके बाद एक स्टेज ऐसा आता है जब ये ट्रांजिशन स्टेज के बीच में चले जाते हैं। बेसिकली ट्रांजिशन स्टेज उसको कह सकते हैं जो क्लाइमैक्स स्टेज रहता है, जो इनका डेवलपमेंट का सीन रहता है, उस समय का ये स्टेज की बात है। फिर उसके बाद धीरे धीरे देखेंगे कि ये डेक्लाइन के करीब आ जाएंगे। डेक्लाइन के करीब बेसिकली दोस्तों इस वजह से आएंगे क्योंकि इसके बाद के जो रूलर रहते हैं वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं रहते हैं, तो कुछ उनके डिक्लाइन का कारण ये भी रहता है। अब दोस्तों धीरे धीरे करके हम एक एक चोला के किंग्स के बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि who are Cholas. Cholas basically जो थे, मैंने आपको बताया ना कि संगम एज में इनके बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी, जहाँ बेसिकली बताएंगे कि नीचे वाले रीजन में ये देखिए यहाँ पे ये राज किया करते थे। रुकिए मैं एक मिनट आपको मैप से समझाता हूँ, जस्ट अ मिनट रुकिए, आपको मैप से दिखाता हूँ। ये दोस्तों आप मैप में भी देख सकते हैं कि यहाँ नीचे जो है तमिलनाडु वाला रीजन जो आप ये देख रहे हैं, यहाँ पे चोला डायनेस्टी राज किया करती थी। स्टार्टिंग में आप देखेंगे कि यहाँ पे पल्लव्स हुआ करते थे, उनके ये फ्यूडेटल लॉर्ड हुआ करते थे। ये रीजन जो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये इनके फ्यूडल लॉर्ड हुआ करते थे, तो ये उन्हीं के अधीन में काम करते थे। फिर धीरे धीरे आप देखेंगे कि उन्हीं को टॉपल करके, उन्हीं को खल्लास करके जो अपनी ये खुद की एक डायनेस्टी क्रिएट करते हैं।
अब दोस्तों आप देखिए कि जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये पल्लव लॉ, पल्लव के जो है अधीन में काम करते हैं, उसके बाद उनको उखाड़ के फेंकते हैं। तो जो पल्लव के जो किंग रहते हैं अपरजा, अपरजिता, ये जो लास्ट पल्लव के किंग रहते हैं, ये उसके बाद जो चोला के जो फ्यूडल लॉर्ड रहते हैं आदित्य, उनके साथ ये एक अलायंस बनाते हैं। अलायंस में बनाने के बाद दोस्तों क्या होता है कि अलायंस बेसिकली इसलिए बनाते हैं क्योंकि उस समय की जो नीचे की डायनेस्टी रहती है, आप नीचे देखेंगे साउथ वाले रीजन में, तो कई सारी डायनेस्टीज़ को हराने के लिए ये एक अलायंस बनाते हैं। लेकिन बाद में देखते हैं कि ये जो आदित्य राजा रहते हैं चोला एम्पायर के, काफ़ी डेढ़ शाने टाइप रहते हैं। बाद में ये इन्हीं को जो है खल्लास करके अपने आप को व्यक्तित्व में, अस्तित्व में लाते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैं देखिए चोला एम्पायर्स के बारे में बेसिकली ये कहा जाता है कि the imperial Cholas, imperial Cholas का मतलब एक तरीके से है कि इनकी जो कैपिटल है वो तांजौर में हुआ करती थी। तांजौर बेसिकली आप अगर मैप में देखो तो यहाँ कहीं आपको मिलेगा। तांजौर भी बेसिकली इन्होंने जो है कब्ज़ा किया हुआ था, वहाँ पे इनकी कैपिटल रहती है। उसके बाद आप देखोगे कि चोला डायनेस्टी के बारे में एक चीज़ कहा जाता है कि चोला डायनेस्टी बेसिकली जो था इनका बे ऑफ बंगाल में काफ़ी ज़्यादा दबदबा था। कहा जाता है कि बे ऑफ बंगाल को इन्होंने अपने घर का तालाब बना दिया था। तालाब इन द सेंस आप कह सकते हो, रुकिए मैं आपको मैप, दोस्तों ये जो रीज़न आप बे ऑफ बंगाल का ये जो रीज़न देख रहे हो, यहाँ कहीं इनका जो है ये देखिए नीचे जितने भी हुआ करते थे यहाँ पे पोंडुचेरी, ये सारी चीज़ें, यहाँ जो सारी चीज़ें आपको मालदीव्स वगैरह मिलेंगी। हालांकि मैप में दिखाई नहीं दे रहा, पर मैं आपको एक ब्रीफ आइडिया दे दे रहा हूँ, आप मैप देखोगे तो समझ जाओगे कि बेसिकली बे ऑफ बंगाल के जितने भी हैं, इंडोनेशिया वगैरह, श्रीलंका वगैरह, ये सारी चीज़ों पे इनका काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन दबदबा रहता है। ड्यू टू कह सकते हो कि एक स्ट्रॉन्ग नेवी का सपोर्ट भी था इनको, खुद की एक अच्छी खासी एफिशिएंट ये नेवी बनाते हैं, तो जिसकी वजह से इनका बे ऑफ बंगाल पे दबदबा रहता है। दोस्तों इनके बारे में बेसिकली ये भी कहा गया है कि ये मंदिरों पे इंस्क्रिप्शंस बहुत ज़्यादा करवाते थे। मंदिरों में इंस्क्रिप्शन एक बहुत बड़ा, देखिए दोस्तों इनका एक फेमस इंस्क्रिप्शन भी है, देखिए यहाँ मैंने अपने नोट्स में मेंशन किया हुआ है, उत्तरमुर इंस्क्रिप्शन। ये देखिए ये, ये इंस्पेक्शन जो है उत्तरमुर इंस्पेक्शन। इस इंस्पेक्शन के बारे में बेसिकली आप दोस्तों देखेंगे कि इनके एडमिनिस्ट्रेशन पावर के बारे में भी काफ़ी अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। Administration power in the sense आप कह सकते हो कि, एक मिनट दोस्तों पता नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन के रूप में दोस्तों अगर कहें तो एक तरीके से कह सकते हो कि ये वो टाइम था, कहते हैं ना कि इतिहास सभी विषयों की माँ है, मैंने आपसे स्टार्टिंग में भी कहा था ना, तो ये वो टाइम था दोस्तों जब इंडिया में इलेक्शंस हो रहे थे। इलेक्शंस इन द सेंस मतलब कह सकते हो कि एक गांव को लीड करने के लिए एक हेडमैन की आप देखोगे कि इमेज आ रही है सरपंच के रूप में। जैसे नहीं आप फिल्मों में देखोगे, बॉलीवुड की मूवीज़ में देखोगे कि ठाकुर वगैरह जो होते थे वो गांव के सरपंच हुआ करते थे, तो उनके अधीन में लोग अपनी समस्याएं लेके जाते थे। तो इस इंस्क्रिप्शन से ये जो है उत्तरमुर इंस्क्रिप्शन है, इनको एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में भी इनके इंस्क्रिप्शन से काफ़ी अच्छी जानकारी मिलती है।
तो अब दोस्तों आप देखेंगे कि दस हज़ार इंस्क्रिप्शन लगभग जो है कॉपर स्टोन्स के काफ़ी सारे इनके बारे में मिले, बेसिकली इनके राज करने के बारे में मिले और इंपीरियल चोलास के कह सकते हो एक एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में मिले। एडमिनिस्ट्रेशन भी इनका कई टाइप का रहा है दोस्तों, जैसे कि रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन कह सकते हो, military एडमिनिस्ट्रेशन कह सकते हो। military अगर एडमिनिस्ट्रेशन की बात करोगे तो ये बेसिकली बॉडीगार्ड्स वगैरह लेके चला करते थे, तलवार वगैरह उनके बॉडीगार्ड जो होते थे वो अपनी जान पे खेल के राजा की रक्षा करने के एकदम लॉयल रहा करते थे। और बेसिकली एक विजिटर हैं, फॉरेन विजिटर हैं मार्को पोलो, वो ये भी कहते हैं कि वो इतने लॉयल हुआ करते थे कि जब राजा मर जाते थे तो जो उनके बॉडीगार्ड्स हुआ करते थे वो खुद उनकी चिता पे लेट जाया करते थे। क्या धीरे धीरे करके मैं एक एक करके आपको इनके बारे में बताता रहूँगा, परेशान मत होइए। अब दोस्तों चोला अंपायर की पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में देखेंगे। चोला अंपायर की पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में अगर आप देखें तो इनके जो सबसे पहले किंग थे विजयलया, विजयलया बेसिकली 850 अराउंड के आसपास रूल किया करते थे। ये जो थे बेसिकली आप देखोगे कि मैंने आपको बताया ना ये तांजौर वाले रीजन इनकी कैपिटल हुआ करती थी, तो बेसिकली ये वही टाइम रहता है, ये विजयलया के ही दौरान ये मोटियार से फाइट करते हैं। मोटियार से फाइट करने के बाद तांजौर को कैप्चर करते हैं। तांजौर कैप्चर करने के बाद तब इनकी कैपिटल जो है वो तांजौर बनती है। उसके बाद आप देखोगे कि दुर्गा का टेंपल भी जो है एक बहुत बड़ा फेमस साउथ में दुर्गा का टेंपल है, निशुम निशुम भसुदनी, एक बहुत बड़ा, सॉरी दोस्तों प्रोनाउंसिएशन के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, अक्सर क्या है कि हिंदी मीडियम से हूँ तो थोड़ा सा इंग्लिश में प्रोनाउंसिएशन में गलती हो जाती है। तो बेसिकली इनका एक ये बहुत बड़ा फेमस टेंपल है और स्टार्टिंग में ये विजयलया ही जो थे वो फ्यूडेटल लॉर्ड हुआ, मतलब पल्लव के अधीन में काम किया करते थे। फिर धीरे धीरे आप देखेंगे कि इन्हीं के समय में आप देखेंगे कि इनकी जो किंगडम है वो धीरे धीरे कावेरी के नीचे फैलना शुरू हो जाती है। उसके बाद द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, इनके बाद जो किंग बनते हैं आदित्य। आदित्य बेसिकली वो किंग रहते हैं, मैंने आपसे कहा था ना कि पल्लव डायनेस्टी के राजा को जो है टॉपल करके खल्लास करके अपना व्यक्तित्व प्रभाव में मतलब अस्तित्व सामने में लाते हैं, तो ये वही किंग रहते हैं। इनका बेसिकली राज आपको जो है आठ सौ इकहत्तर से लेकर नौ सौ सात तक मिलेगा। और बेसिकली आप देखोगे कि ये करते क्या हैं कि स्टार्टिंग में ये लोग एक अलायंस बनाते हैं। ये जो है पलवा के साथ है, पल्लव डायनेस्टी के साथ एक अलायंस बनाते हैं। पल्लव डायनेस्टी के साथ अलायंस इसलिए बनाया जाता है क्योंकि दोस्तों आप ये नीचे वाले रीजन पे देखोगे तो यहाँ चेरा भी लाइज किया करते थे और यहाँ मदुरई वगैरह वाले रीजन पे देखोगे तो छोटी छोटी स्मॉल डायनेस्टीज़ बनी हुई थी। तो इन छोटी छोटी स्मॉल डायनेस्टीज़ जो थी वो राज क्या करती थी। तो इन सारे लोगों को मतलब इन सारी समस्याओं से लड़ने के लिए इन्होंने जो है अपने बीच में एक अलायंस किया। अलायंस करने के बाद इन सारी चीज़ों को बनाते हैं, मतलब हराते हैं। हराने के बाद फिर ये आदित्य जो किंग रहते हैं फिर वो राजा बन जाते हैं। राजा बनने के बाद आप देखोगे कि बेसिकली एक बहुत बड़ा बैटल है ये देखिए श्रीपुरम बीएम, ये बैटल याद रखिएगा SSC वाले बच्चों और यूपी वाले, UPSC वाले बच्चे भी ध्यान रखिएगा। बेसिकली दोस्तों साउथ इंडिया और नॉर्थ ईस्ट इंडिया की जितनी भी पॉलिटिकल सोशो कल्चर हिस्ट्री, इस चीज़ों को थोड़ा ध्यान देखिएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें UPSC का मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है क्वेश्चन बनने का। क्योंकि दिल्ली बम्बई के बारे में तो सभी जानते हैं, लेकिन अब साउथ में चेन्नई और नॉर्थ ईस्ट में नागालैंड, तो ये सारी चीज़ों के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। तो दोस्तों इन चीज़ों पे थोड़ा ध्यान देखिएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये पलवा डायनेस्टी के जो राजा रहते हैं उनको हरा देते हैं, कौन से बैटल में, श्रीपुरम बीएम बैटल में उनको हरा देते हैं। उसके बाद जो है हराने के बाद अपने आप को अस्तित्व में सामने लाते हैं। और बाद में देखेंगे कि कई सारे मैट्रिमोनियल अलायंस भी जो होते हैं वो पल्लव्स के साथ इनके होते हैं। और फिर बेसिकली देखेंगे कि इनका जो है डायरेक्टली कंट्रोल तमिलनाडु में जो साउथर्न वाला रीजन है टोंडी मडलम, वहाँ पे भी इनका कंट्रोल हो जाता है। उसके बाद ये देखेंगे कि चेरास के साथ भी इनका काफ़ी सारा अलायल रहता है। और बेसिकली आप देखेंगे कि मैसूर गंगा डायनेस्टी, मैसूर गंगा डायनेस्टी अगर आपको दिखाऊँ तो यहाँ कहीं मैसूर गंगा डायनेस्टी है, तो इसके साथ भी इनका कॉन्फ्लिक्ट चलता है, इनके भी ये कॉन्क्वेस्ट करते हैं। तो बेसिकली पहले के समय में तो ये सब होता ही रहता था राजपाट बढ़ाने के लिए, तो उसके साथ भी इनका फाइट चलता है। अब इसके बाद जो राजा बनते हैं वो राजा बनते हैं परांतक। परांतक फर्स्ट का जो राज था बेसिकली 907 से लेके नौ सौ तिरपन, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को बताऊं 907 से लेके 953 तक इनका राज रहता है। इस राज में अगर आप बेसिकली देखोगे तो क्या होता है कि ये पंड्या को इन्वेट करते हैं। पंड्या को इन्वेट करने के बाद आप देखोगे कि ये एक टाइटल लेते हैं, उस टाइटल का नाम रहता है मदुरई कोंडा। SSC वाले बच्चे ये थोड़ा ध्यान देखिएगा, मदुरई कोंडा मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइटल है। ऐसे सारे छोटे छोटे फैक्चुअल चीज़ें जो है कभी कभार यूपी पीसीएस में भी पूछ लिए जाते हैं और SSC में भी तो बनते ही रहते हैं। और लगभग आज मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तो आज से 20 दिन बाद जो है यूपी, UPSC प्रीलिम्स है, तो उसके लिए मैं सारे बच्चों को ऑल द बेस्ट कहता हूँ। हो सकता हो मेरा बनाया कोई वीडियो किसी को जो है आगे हेल्पफुल हो, तो बेसिकली आप देखिएगा, शेयर करिएगा। उसके बाद आप देखोगे कि पर्यटक किंग का बेसिकली क्या है कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, जब मैं ट्राइपाइट स्ट्रगल आपको पढ़ा रहा था तो ट्राइपाइट स्ट्रगल में मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के किंग रहते हैं किंग कृष्ण थ्री। उनके साथ क्या होता है कि चोला का कॉन्फ्लिक्ट चलता है, तो ये चोला की काफ़ी पिटाई विटाई भी करते हैं। तो चोला की पिटाई बेसिकली जब होती है तो उस समय के जो किंग रहते हैं वो पर्यटक किंग ही रहते हैं। तो आप ये वो समय देखोगे। फिर उसके बाद स्टार्टिंग में क्या होता है कि 1916 में जब कृष्ण, सॉरी 1916 यहाँ पे लिखा है, ये देखिए दोस्तों ये 1916 की बात आ गई, ये तो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, ये मैं माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों, इस चीज़ को आप मत नोट करिएगा। अगर मेरे वीडियो से अगर आप नोट्स बनाते हैं तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, इस चीज़ों को आप मत नोट करिएगा। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पे कट करता हूँ। बेसिकली आप देखोगे कि कृष्ण थ्री को हार जाते हैं, डिफीट कर देते हैं पहले, लेकिन फिर लास्ट में देखोगे कि कृष्ण थ्री जो रहते हैं, पहले स्टार्टिंग में क्या होता है कि जब कॉन्फ्लिक्ट फाइट चलती है तो कृष्ण थ्री इनको हराते हैं और हराने के बाद मतलब कृष्ण थ्री को ये हराते हैं। फिर लास्ट में सेकंड टाइम जब वॉर चलती है, जो कि मोस्ट फेमस बैटल है, जिसको तकोलम बैटल कहा जाता है, तकोलम बैटल में क्या होता है कि कृष्ण थ्री जो रहते हैं वो परांतक को हरा देते हैं। परांतक को हराने के बाद जब राष्ट्रकूटा डायनेस्टी का ये नीचे तमिलनाडु वाले रीजन पे कैप्चर बन जाता है, तो मैंने आपको बताया था ना कि रामेश्वरम में ये अपना जो है कृष्ण थ्री विक्ट्री पिलर यहाँ पे देते हैं। आप मेरे पीछे की वीडियो देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा कि रामेश्वरम तक उनका विक्ट्री पिलर दबदबा बन जाता है। तो ये वही टाइम था। तो उसके बाद कृष्ण थ्री परांतक को हरा देते हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर सेक्शन की यहाँ पे बात करो, अगर परांतक की बात करो तो जो मैंने आपको बताया था ना कि उत-, उत्तरमूर इंस्क्रिप्शन जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताता है, तो ये बेसिकली इन्हीं की ही then है। उसके बाद आप देखोगे तो अगर आर्किटेक्चर प्रोसेस की बात करोगे तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो था वो इनके टाइम में तमिलनाडु वाले रीजन में नटराज टेम्पल, नटराज टेम्पल चिदम्बरम जो है मोस्ट फेमस टेम्पल है। दोस्तों अगर आप आर्किटेक्चरल स्टाइल की बात करोगे तो नॉर्थ इंडिया में क्या था कि नागरा स्टाइल में टेम्पल्स बनते थे, लेकिन साउथ इंडिया में जो टेम्पल्स बनते थे वो द्रविड़ स्टाइल में बनते थे। तो द्रविड़ स्टाइल टेम्पल्स की अगर आप बात करोगे तो नटराज टेम्पल जो है, नटराज टेम्पल बेसिकली वो पहले मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको इमेज दिखाऊंगा। बेसिकली जो मंदिर होगा वो ये देखिए, ये मंदिर है, मंदिर का जो शिखर है वो पिरामिडल शेप का होगा, ऐसे ऐसे ये सीढ़ियाँ टाइप होंगी, इस टाइप का होगा। और मंदिर के आगे जो रहेगा वो बेसिकली नदी बहेगी पूजा पाठ करने के लिए। तो ये इनके टाइम में बना था। अब रुकिए मैं आपको इसकी इमेज दिखाता हूँ। ये है दोस्तों तमिलनाडु का नटराज टेम्पल। मैंने आपसे कहा ना कि इसके जो ऊपर का शिखर होगा, ये शिखर आप देख रहे हो ना, ये, ये पिरामिडल शेप का होगा। और मैंने आपको बताया कि मंदिर के आगे ऐसे नदी बह रही होगी। तो ये बहुत ही अच्छा आर्किटेक्चर इन्फ्लुएंस जो था वो इनके टाइम में डेवलप हुआ था। तो इस चीज़ का भी थोड़ा दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगर आप बात करोगे तो चोला अंपायर की जो आज नटराज मूर्ति है ना शिव जी की, वो आपको लंदन के म्यूज़ियम में मिलेगी। हालांकि दोस्तों मैं कभी लंदन गया तो नहीं हूँ, पर यूट्यूब वगैरह में ऐसी सारी चीज़ों में मेरे इंटरेस्ट भी है और क्यूरोसिटी भी है कि सारी चीज़ें रखी कहाँ हैं, तो वो आपको आज लंदन के म्यूज़ियम में मिलेगी, तो आप लंदन के म्यूज़ियम में वो देख सकते हो। अब वो आप सर्च करके देख लेना। ये दोस्तों यहाँ पे एक इमेज दिखाई दे रही है जिसमें दो टेम्पल हैं। ये दो टेम्पल मैं आपको समझाने के लिए मैंने ये दिखाया है। इस टेम्पल में बेसिकली दोस्तों आप देखोगे कि ये नॉर्थ इंडिया स्टाइल का टेम्पल है और ये द्रविड़ा स्टाइल का टेम्पल है। ये नागरा स्टाइल है और ये द्रविड़ा स्टाइल है। तो अब दोस्तों आप समझ गए होंगे कि नागरा स्टाइल का जो टेम्पल है वो बेसिकली ऐसे शिखर टाइप का होगा, लेकिन जो द्रविड़ा स्टाइल का टेम्पल है वो ऐसे उसका शिखर तो होगा, लेकिन वो शिखर जो होगा वो ऐसे पिरामिडल शेप का होगा।
तो ये मेन डिफरेंस है। जब आर्ट एंड कल्चर की सीरीज़ लाऊँगा ना, तब आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर होंगी। अब दोस्तों परांतक वन के बाद जो राजा बनते हैं वो परांतक टू राजा बनते हैं। परांतक टू को बेसिकली सुंदरा चोला भी कहा जाता है। इनका जो राज रहता है दोस्तों वो 957 से लेकर 973 तक रहता है। दोस्तों ये वो दौर रहता है जब परांतक टू जो रहते हैं वो बेसिकली राष्ट्रकूटा डायनेस्टी से जब हार गए रहते हैं कृष्ण थ्री से। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ना कि स्टार्टिंग में क्या होता है कि परांतक फर्स्ट जो रहते हैं वो कृष्ण टू को हराते हैं, लेकिन फिर बाद में जो कृष्ण थ्री रहते हैं वो तालीकोटम का जो बैटल होता है उसमें हार जाते हैं, परांतक हार जाते हैं। लेकिन फिर उसके बाद जो बनते हैं वो अपने बाप का बदला लेते हैं और जो कई सारी राष्ट्रकूटा डायनेस्टी से टेरिटरी हार गए रहते हैं फिर वो टेरिटरी को लेते हैं। और उसके बाद देखते हैं कि काफ़ी सारी कंबाइंड आर्मी जो रहती है श्रीलंका और पंड्या की, उसको ये डिफीट करते हैं और श्रीलंका पे भी ये इन्वेट करते हैं। उसके बाद जो दोस्तों राजा बनते हैं वो उत्तम चोला बनते हैं। उत्तम चोला का कोई ख़ास इम्पोर्टेंस तो नहीं मिला है, काफ़ी मतलब एक ब्रीफ पीरियड ही रहा है इनका। लेकिन उसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं चोला डायनेस्टी के वो है राजा राजा फर्स्ट। दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा UPSC वालों बच्चों, इस चीज़ का थोड़ा मेन फोकस करिएगा कि हम सारे राजा को तो नहीं रट सकते, सारे राजा को तो नहीं पढ़ सकते, लेकिन जिस राजा की सोशो कल्चर और इकोनॉमिक कल्चर इंपॉर्टेंस है उस राजा को पढ़ना हमको पड़ेगा ही। वो बाय हार्ट हमें समझना पड़ेगा, फिर वो चाहे रटना ही पड़ेगा, अगर एग्ज़ाम पास करना है तो करना ही पड़ेगा। तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उसके बाद राजा राजा फर्स्ट के बारे में मैंने आपको बताया कि मोस्ट इंपॉर्टेंट किंग थे। इनके में जो है चोला अंपायर का एक्सपेंशन होता है। ये बेसिकली जो है परांतक टू के जो है पुत्र रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा इनको चोला अंपायर का ग्रेट किंग भी कहा जाता है।